Japanese language को स्टार्ट करते समय, यानी कि जब हम BasicJapanese language को सीखते हैं तो कई बार ऐसा होता है कि कुछ ऐसे पैटर्न्स हमें मिलते हैं। पैटर्न का मतलब होता है वो बोलने का तरीका या कह सकते हैं ग्रामर। तो वो ऐसे पैटर्न्स हमें मिलते हैं जिसकी अभी हमें उतनी प्रैक्टिस नहीं हुई है, या फिर उनको हमें थोड़ा सा मैथमेटिकली सॉल्व करना पड़ रहा है कि इसका ये मतलब है, इसका ये मतलब है, इसका ये मतलब है, सबको ऐसे मिला दिया तो ये मतलब बन जाएगा। तो थोड़ा सा इन चीज़ों में टाइम लगता है। देखिए, मैं बात कर रहा हूँ BasicJapanese language की। जब हम इंटरमीडिएट या एडवांस में पहुँच जाते हैं तो ये प्रॉब्लम काफ़ी कम हो जाती है अगर हमें अच्छी तरह से बेसिक और इंटरमीडिएट आता है तो। लेकिन बेसिक के स्टूडेंट्स के साथ, क्योंकि साथ साथ उनको कांजी भी सीखनी होती है, साथ साथ नए नए वर्ड सीखने होते हैं, गाकसे का मतलब स्टूडेंट, गाको का मतलब स्कूल, कुरुमा का मतलब कार, तो वो ओवरवेलम हो जाते हैं। वो ये सोचते हैं, वो प्रेशर में आ जाते हैं, वो ये सोचते हैं कि आ, क्या क्या हमें करना है, कैसे कैसे करना है। तो देखिए, हर चीज़ को मैंने जैसे पहले भी videos में बताया कि आप डिवाइड करके करिए, और आज का ये जो वीडियो है एक बहुत ही सिंपल पैटर्न को और सिंपल बना देंगे हम, अगर आप इसको एंड तक सुनते रहेंगे। और इस पैटर्न का जो यूजेज है वो स्पोकन Japanese में भी और JLPT में भी काफ़ी होता है। हम बात कर रहे हैं तोकी पैटर्न की। तोकी का मतलब होता है के समय पर, ठीक है। तो जब वो पास्ट फॉर्म के साथ लगता है या प्रेजेंट फॉर्म के साथ लगता है तो किस तरह से मीनिंग में चेंज आ जाता है, आज इस वीडियो में हम सीखेंगे एग्जाम्पल्स के जरिए। Welcome to nihongomax, मेरा नाम है रवि। चलिए शुरू करते हैं।
सो हेलो फ्रेंड्स, आज हम सीखेंगे रू फॉर्म प्लस तोकी और ता फॉर्म प्लस तोकी के बीच में क्या डिफरेंस होता है। So as you can see, मैंने यहाँ पे दो एग्जांपल्स लिखे हुए हैं। फर्स्ट एग्जांपल है कुनी ए कायरू तोकी कबानो काता। सो इस एग्जांपल में दो एक्शंस हो रहे हैं, एक है एक्शन ए और एक है action B. So रू फॉर्म प्लस तोकी हम कब लगाएंगे? जब हमारा वो एक्शन अभी कंप्लीट नहीं हुआ है और हमारा दूसरा एक्शन साथ में हो गया है। फॉर एग्जाम्पल कुनी ए कायरू तोकी, जो हमारा फर्स्ट सेंटेंस है वो है कंट्री पहुंचना, तो अभी एक्शन कंप्लीट नहीं हुआ है। कुनी ए कायरू तोकी का मतलब है अभी मैं कंट्री जा रही हूँ, I am either on a plane और एयरपोर्ट और समवेयर, बट वो एक्शन अभी कंप्लीट नहीं हुआ है और दूसरा एक्शन साथ में हो गया है। कबानो काता मतलब मैंने कंट्री जाते हुए बीच में कहीं प्लेन को, बैग को खरीदा है। दूसरा एग्जाम्पल है कुनी कायता तोकी कबानो काता, which means जब मैं अपनी कंट्री पहुंच गई, पहला एक्शन कंप्लीट हो गया, मैं लैंड कर गई, कंट्री पहुंचने के बाद कबानो काता का मतलब हो गया कि मैं कंट्री पहुंचने के बाद, जब मैं कंट्री पहुंच गई तब मैंने बैग को खरीदा।
I hope इस वीडियो से आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा। इसी तरह से अगर आपको पैटर्न्स को हिंदी लैंग्वेज में सिंप्लीफाइड फॉर्म्स में सीखना है और उसमें एक्सपर्ट बनना है, या फिर आपको स्पोकन Japanese सीखनी है, तो आप जा सकते हैं nihongomax dot com पर।